नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों UPSSSC ANM 6912 नियुक्ति पत्र वितरण नो, नोटिस फ्रेश 6912 एएनएम बहनों के लिए आयोग और विभाग से मिल सकती है अच्छी खबर। नियुक्ति पत्र वितरण तैयारी अप्रैल पहले सप्ताह में। जो अपडेट दोस्तों मिली है वही मैं आप लोग को बता रहा हूं। सबसे पहले वीडियो को एक लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब दोस्तों जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। मिली जानकारी के अनुसार मैं आप लोग को बता रहा हूं दोस्तों, कल काफ़ी अभ्यर्थी जो है जनता दरबार में गए हुए थे। वहां पर जो है मुख्यमंत्री जी से ज्ञापन भी दिया गया मुख्यमंत्री जी को, और मुख्यमंत्री जी से बात बात भी हुई। और उसके बाद दोस्तों वहां से यही हुआ कि जब कोर्ट का फैसला आएगा तभी जो है हम नियुक्ति पत्र जो है देंगे। लेकिन दोस्तों वहाँ पर काफ़ी प्रश्न भी हुए। अब एएनएम बहनों ने प्रश्न भी किया कि सर जब 277 को छोड़ के 6912 को नियुक्ति पत्र देने की बात, अतिशीघ्र देने की बात कही गई है, तो उस पर आप मतलब विचार तो कर सकते हैं कि हाँ 6912 एएनएम बहन तो फ्रेश हैं। तो दोस्तों वो सब जो ज्ञापन था उसका असर काफ़ी दिखा हुआ। मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ, हर समाचार पत्र में जो है यह छपा हुआ है और क्या अपडेट निकल कर आ रही है आयोग और विभाग से वो भी आपको बताऊंगा। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं यह गोरखपुर से खबर है। और इसके साथ में सबसे पहले मैं आप लोग को ये बता दे रहा हूँ कि यह जो है समाचार पत्रों के माध्यम से सभी लोगों को यह जानकारी मिल गई होगी। लेकिन नियुक्ति पत्र की जो बात कर रहा हूं दोस्तों, हो सकता है आप लोगों को नोटिस देखने को मिल जाए। 6912 अभ्यर्थियों के लिए नियुक्ति पत्र वितरण की नोटिस आप लोगों को जल्द देखने को मिलने वाली है। और सरकार को पूरा भरोसा है कि सुप्रीम कोर्ट से जो जीत होगी वह उन्हीं की होगी, आयोग की ही होगी। इसीलिए जो है दोस्तों मैं आप लोग को बता रहा हूं कि यह सब देखते हुए हो सकता है आप लोगों को नियुक्ति पत्र जल्द से जल्द मिल जाए, क्योंकि जब केस लग, लगते हैं दोस्तों तो उसी समय पता चल जाता है कि दूध का दूध पानी का पानी क्या है, फैसला किस पक्ष में जाने वाला है, क्या जो है उसमें जो है मैटर है, वह सब पता चल जाता है। तो इससे एक आ, मतलब दो, दोस्तों रास्ता यह साफ हो जाता है कि हाँ यह काम आगे किया जा सकता है। तो 6912 अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र अति शीघ्र देने की नोटिस आप लोग को जल्द देखने को मिलेगी, क्योंकि आयोग और विभाग में दोनों जगह जो है यह जो है सुनमुनाहट जो है शुरू हो गई है दोस्तों। आयोग से 277 की जो है लिस्ट जो है विभाग को भेजी भी गई है, विभाग से भी आगे प्रेषित भी कर दी गई है। इसलिए यहाँ तक मैं आप लोग को बता रहा हूँ, जो डेट 14 अप्रैल की लगी हुई है उस डेट को जो आप लोगों का केस एकदम फाइनल हो जाएगा और उससे पहले ही 6912 को नियुक्ति पत्र देकर बाकी अभ्यर्थियों को जो है नियुक्ति पत्र बाद में मिलेगा। चलिए दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं नौ चयनित एएनएम बहन को, एएनएम बहनों ने बुधवार को सैकड़ों की संख्या में सीएम योगी आदित्यनाथ के जनता दरबार में पहुंची और नियुक्ति पत्र की मांग करते हुए पत्रक भी सौंपा। जनता दरबार में पहुंची सैकड़ों एएनएम नियुक्ति पत्र की मांग। चयनित एएनएम ने सौंपा पत्रक। एएनएम देवरिया और कुशीनगर से ही नहीं बल्कि लखनऊ, बहराइच, कानपुर, मेरठ, आजमगढ़, बलिया, मऊ, बस्ती और अंबेडकर नगर, इन सब जगह से दोस्तों सैकड़ों संख्या में गोरखनाथ मंदिर पहुंची हुई थी। और नौ चयनित एएनएम बहनों का कहना है कि 6 अगस्त 2022 को अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा एएनएम के परीक्षा का अंतिम परिणाम जारी किया गया था और 9212 सीट के सापेक्ष 8831 का चयन किया गया, जिसमें से 7189 फ्रेश और 1622 प्रोविजनल और रिजल्ट का रिजल्ट आया। भर्ती में अधीनस्थ भर्ती में चयनित महिला पूनम द्विवेदी हैं दोस्तों, हाईकोर्ट परिषद लेकर पहुंची, जिसमें कई डेट लगने के बाद 9 जनवरी को हाईकोर्ट की डबल बेंच से आयोग के पक्ष में फैसला आया। परि, निदेशक परिवार कल्याण विभाग द्वारा 17 फरवरी को सूचना जारी किया गया कि मुख्यमंत्री द्वारा 21 फरवरी को नियुक्ति पत्र वितरित किया जाएगा। इस दौरान सात हज़ार एक सौ नवासी अभ्यर्थियों का जिला आवंटन भी विभाग द्वारा जारी कर दिया गया। 20 फरवरी की रात में निदेशक परिवार कल्याण विभाग द्वारा एक नोटिस जारी किया गया कि भर्ती में ईडब्ल्यूएस प्रकरण को लेकर पूनम द्विवेदी की याचिका पर सर्वोच्च न्यायालय के आदेशानुसार पत्र नियुक्ति पत्र वितरण कार्यक्रम को स्थगित किया जा रहा है और ईडब्ल्यूएस की सीट पर चयनित यूआर कैटेगरी में के 277 अभ्यर्थियों को होल्ड करके 6912 को अतिशीघ्र नियुक्ति पत्र वितरित कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, यह सूचना जो है एकदम फैल गई है और चयनित विद्यार्थी अभ्यर्थियों का कहना है कि कई माह बीत जाने के बाद भी अभी तक नियुक्ति पत्र नहीं मिला। कई कईयों ने बताया कि यह भर्ती पेट परीक्षा के आधारित पहली भर्ती है और यह भर्ती सीएम के 100 दिन के कार्य योजना में सम्मिलित है। बीते 24 मार्च को अपने छः वर्ष के कार्यकाल में अवसर पर सीएम ने बताया था कि भर्ती पूरी कर ली गई है। जनता दरबार में पहुंचे एएनएम बहनों ने पत्रक देकर न्याय की गुहार लगाते हुए नियुक्ति पत्र देने की जो है देने का आग्रह भी किया है। मतलब वहाँ पे बताया गया है सर अभी तो नियुक्ति पत्र नहीं मिला, लेकिन आपकी जो है छः साल की जो कार्यकाल है उसमें आपने बता दिया है। तो यह यह सब दोस्तों देखने के बाद लग रहा है अब 6912 अभ्यर्थियों को जल्द ही नोटिस देखने को मिलने वाली है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा दोस्तों, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हो सकता है आज शाम तक कुछ अच्छी खबर देखने को मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।